देखिए हमारे पास है Samsung Galaxy J7 है, तो इस फ़ोन में देखिए LTE VoLTE कुछ भी नहीं आ रहा है। तो इस फ़ोन को मैंने फ्लैश किया फिर भी ये नहीं हो रहा है। तो इसके लिए आपको एक सेटिंग वगैरह करना है, तो वो सेटिंग अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू देखते रहे। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को लाजमी से प्रेस करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सेटिंग पर जाना है आपको। अगर आप जियो सिम यूज़ करते हैं तो, तो जियो सिम यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे LTE VoLTE यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो इसके लिए आपको सेटिंग पे जाना है, ठीक है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क ऑप्शन मिल जाता है। मोबाइल नेटवर्क पे ऑप्शन मिल जाने के बाद आपको यहाँ पे नेटवर्क मोड को यहाँ पे आपको L T three G two G auto connect पे रहने देना है। उस, उसके बाद आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। तो मैं उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे जाना है मोबाइल नेटवर्क पे, फिर से एक्सेस पॉइंट नेम जो दिख रहा है, उसके बाद आपका जियो सिम वन नंबर पे है तो मैं वन नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद ऐड पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे टाइप करना है, तो देख सकते हैं नेम की जगह यहाँ पे टाइप करना है आपको जियो फोर जी, ठीक है। तो आप यहाँ पे जियो फोर जी टाइप करेंगे। उसके बाद ए पी एन में आपको टाइप करना है जियो फोर जी नेट, ठीक है। तो Jio four G, Jio four G लिख देंगे तब भी होगा, या फिर जियो नेट लिख सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपको जाना है ए पी एन टाइप में, आपको डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। ए पी एन प्रोटोकॉल इसको करना है I P V six, I P V six इसको कर देना है। उसके बाद I P V four, I P V six को इसको भी सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एल टी मोड को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो इसको अनटिक कर दीजिए, उसके बाद इसको ओके कर दीजिए। तो आपका सेटिंग वगैरह हो चुका है। अब इसको कर देने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे इसको सेव कर देना है, ठीक है। उसके बाद इस पर क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं आपका यहाँ पे एल टी भी आ चुका है। तो फिलहाल आपका यहाँ पे वोल्टी का ऑप्शन अगर आपका नहीं शो कर रहा है तो आपने फ्लैश किया होगा तो आपको यहाँ पे शो नहीं करेगा, अपडेट कर लिया होगा तो आपको यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं आएगा। तो अगर आपका ये ऑप्शन शो कर रहा है तो इसको वोल्टी को यहाँ से इनेबल कर देंगे तो यहाँ पे आपका वोल्टी भी आ जाएगा। तो देख सकते हैं इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।